क्या इस्राइल-फलस्तीन विवाद पर सही है भारत की नीति? नई दिल्ली। बीते दिनों इस्राइल के पीएम बेंजामिन नेतन्याहू से प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक सवाल पूछा गया। सवाल संयुक्त राष्ट्र में हमास और इस्राइल के बीच सीजफायर को लेकर एक प्रस्ताव पर भारत के रुख को लेकर था। इस पर जो जवाब नेतन्याहू में दिया, उसमें इशारों-इशारों में एक दबी छिपी नाराजगी थी। नेतन्याहू ने जो कहा उसका लब्बोलुआब ये था कि भारत समेत दूसरे देशों को आतंकवाद की भत्सना को लेकर यूनाइटेड नेशंस में और सख्ती दिखानी चाहिए था। नेतन्याह दरअसल जॉर्डन की ओर से लाए गए प्रस्ताव का जिक्र कर रहे थे, जो हमास और इस्राइल के बीच युद्धविराम के बाद के 120 देश का समर्थन मिला। एकजुट होना चाहिए। 7 अक्टूबर को इस्राइल पर हुए हमास के हमलों को लेकर भारत ने एक स्पष्ट नीति सामने रखी थी। सलाक भारत न इस प्रस्ताव से दूरी बनाई थी। अपने स्टैंड को समझते हुए भारत के दौरान गैरहाजिर रहा। वही दूसरी ओर ने ये कहा था कि इस प्रस्ताव में इस्राइल भारत ने आतंकी हमलों की आलोचना पर 7 अक्टूबर को हुए आतंकी हमलों की करने और हमास का जिक्र करने वाले कड़ी आलोचना नहीं की गई है। साथ ही कनाडा की ओर से लाए गए प्रस्ताव का भारत ये मानता है कि दुनिया के सारे देशों समर्थन किया। ये अलग बात है कि देश को एकजुट होकर आतंकवाद के खिलाफ में विपक्षी दलों ने भारत के इस रुख की भारत इस प्रस्ताव पर वोटिंग आलोचना भी की। क्या है भारत का नजरिया? दरअसल 7 अक्टूबर को इस्राइल पर हुए हमास के हमलों को लेकर भारत ने एक स्पष्ट दिखने वाली नीति सामने रखी थी। खुद पीएम मोदी ने न सिर्फ आतंकी हमलों की खुलकर निंदा की, बल्कि बाद में नेतन्याहू के साथ फोन तिचात करे सांत्वना जताई। दूसरा भार साफ किया कि फलस्तीन को लेकर अपनी विदेश नीति पर वह कायम है। इस मामले में बातचीत के जरिए हल निकालने और टू स्टेट थ्योरी को मानता है। भारत मान्य सीमाओं के भीतर एक स्वतंत्र, सप्रभु और व्यवहारिक क्या संतुलित नीति। आगा कहते हैं कि भारत इस मसले पर बैलेंसिंग एक्ट की नीति पर ही चल रहा है। ऐसा करना न सिर्फ नैतिक बल्कि व्यवहारिक वजहों से भी जरूरी है। आगा कहते हैं कि भारत इसराइल को लगातार उतना सपोर्ट दे रहा है जितना संभव है, लेकिन ये भी सच है कि फलस्तीन की अपनी नीति पर भी वो कायम है। भारत का रुख दो बातों से तय होता है। एक तो अरब देशों के साथ हमारे न सिर्फ व्यापारिक हित जुड़े हैं, बल्कि देश की एक बड़ी आबादी वहां कामगार के रूप में मौजूद है। आगा आगे कहते हैं कि तेल आयात और नेचुरल गैस इसी क्षेत्र से देश में आता है। दूसरी बात यह है कि सैद्धांतिक तौर पर भी हम फलस्तीन के मामले के भारत बार बार साफ कह रहा है कि आतंकवाद एक ऐसा मसला है जिस पर अब खुलकर बोलना होगा। पीएम नरेंद्र मोदी ने इस बात के संकेत भारत में हुडी पार्लियामेंट्री समिट के अपने संबोधन में भी दिए थे। अब फिर से विदेश मंत्री जयशंकर ने भी पुर्तगाल में दोहराया है कि आतंकवाद के खिलाफ अब खड़ा होना होगा। हालांकि फलस्तीन के मसतल की फतमलीन के मसले पर सवाल है और इसका हल निकाला जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि भारत हमेशा से मानता है कि इसका हल टू स्टेट सॉल्यूशन के तहत ही हो सकता है। ये बातचीत से ने कहा ये सही मदद इसलिए पहुंचाई न गई, बल्कि पिछले दिनों मसल पर संतुलन कायम रखना बेहद फलस्तीन राज्य की स्थापना को समर्थक है। क्या है एक्सपर्ट की राय? अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार कमर पीएम नरेंद्र मोदी ने फलस्तीन के राष्ट्रपति महमूद अब्बास से फोन पर बातचीत कर गजा के अल अहली अस्पताल में फलस्तीनियों की मौत पर संवेदना व्यक्त की थी।